गेहूँ की बढ़ती कीमतों पर लगाम कसने की तैयारी में है सरकार। जी हाँ, गेहूँ की बढ़ती कीमतों पर लगाम लगाने के लिए सरकार जमाखोरी करने वालों के खिलाफ कार्रवाई कर सकती है। इसके साथ सरकार व्यापारियों द्वारा गेहूँ के स्टॉक का खुलासा करने और स्टॉक सीमा लगाने पर भी विचार कर रही है। केंद्र सरकार ने साफ किया है कि देश में गेहूँ का पर्याप्त भंडार है और सट्टेबाजी की वजह से गेहूँ की कीमतों में उछाल आया है। Roller flour millers federation of India की बयासीवीं वार्षिक आम बैठक को संबोधित करते हुए खाद्य सचिव सुधांशु पांडे ने कहा है कि देश में फिलहाल गेहूँ की कोई समस्या नहीं है। भारतीय खाद्य निगम के गोदामों में 2.4 करोड़ टन गेहूँ उपलब्ध है, यानी ढाई करोड़ के आसपास। पांडे का कहना है कि फसल वर्ष 2021-22 के रबी सत्र में सरकार का गेहूँ उत्पादन अनुमान लगभग 10.5 करोड़ टन है। हालाँकि व्यापारियों का मानना है कि उत्पादन करीब साढ़े नौ करोड़ टन रहेगा। उनका कहना है कि व्यापार के अनुमानों को भी मान लें तो घरेलू मांग को पूरा करने के लिए उत्पादन फिलहाल पर्याप्त है। गेहूँ के निर्यात का जिक्र करते हुए उन्होंने कहा है कि चालू वित्त वर्ष में अब तक 45 लाख टन गेहूँ का निर्यात किया है। उसमें से 21 लाख टन गेहूँ 13 मई को निर्यात पर प्रतिबंध लगाने से पहले भेज दिया गया था। भारत ने पिछले वित्त वर्ष में बहत्तर लाख टन गेहूँ का निर्यात किया था। खाद्य सचिव ने यह भी कहा है कि सट्टा कारोबार की वजह से कीमतों पर असर पड़ा है। कीमतों में तेजी की संभावनाओं की वजह से सटोरियों ने जमाखोरी की है। अब गेहूँ बाजार में आ रहा है और जमाखोरी और कालाबाजारी पर लगाम लगाने के लिए स्टॉक सीमा लागू करने से पहले व्यापारियों द्वारा गेहूँ के स्टॉक का खुलासा करना पहला चरण हो सकता है। दरअसल पंजाब और हरियाणा सहित कई राज्यों में गर्मी के कारण गेहूँ उत्पादन कम हुआ है। वहीं आपको बता दें कि सरकार प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्न योजना यानी पीएमजीकेएवाई के बारे में जल्द निर्णय लेगी। इस योजना के अंतर्गत सितंबर में ये योजना खत्म हो रही है और खाद्य सचिव सुधांशु पांडे ने कहा है कि ये निर्णय सरकार को करना है। उन्होंने उम्मीद जताई है कि सरकार जल्द इस बारे में फैसला करेगी। पीएमजीकेएवाई के तहत राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा अधिनियम में शामिल लगभग 80 करोड़ लाभार्थियों को प्रति व्यक्ति प्रति माह 5 किलो खाद्यान्न मुफ्त दिया जा रहा है। सरकार ने कोरोना महामारी में लॉकडाउन के दौरान हर व्यक्ति तक खाद्यान्न पहुँचाने के लिए पीएमजीकेएवाई शुरू की थी। सरकार ने मार्च में पीएमजीकेएवाई सितंबर 2022 तक इसको बढ़ा दिया था, लेकिन अब देखना होगा कि इसको आगे बढ़ाया जाएगा या फिर ये योजना यहाँ पर समाप्त हो जाएगी। लेकिन सरकार ने ये स्पष्ट कर दिया है कि गेहूँ की कीमतों में आ रही तेजी सट्टेबाजी की का एक, का एक कारण हो सकती है, क्योंकि सरकार के पास फिलहाल गेहूँ का पर्याप्त स्टॉक उपलब्ध है। मांग और सप्लाई को पूरा करने के लिए भारत सरकार के पास गेहूँ का पर्याप्त स्टॉक उपलब्ध है। Bureau report, market times TV.